लोकसभा चुनाव आखिरी दौर में निकल पड़ा है। पांच चरण के चुनाव के बाद लोकसभा की कुल चार सौ उनतीस सीटों पर वोटिंग हो चुकी है। 25 मई को छठे और 1 जून को सातवें चरण में 114 सीटों पर वोटिंग के बाद लोकतंत्र के इस पर्व की समाप्ति हो जाएगी। इसके बाद सबको 4 जून का इंतजार रहेगा जब बारी नतीजों की होगी। क्या बीजेपी इस बार भी अपने बल पर पूर्ण बहुमत की सरकार बनाने में कामयाब होगी या फिर इंडिया गठबंधन वाकई कोई बड़ा उलटफेर कर पाएगा? नतीजों से पहले आइए जानते हैं कि चुनाव को बारीकी से देख रहे विश्लेषकों की राय क्या रही। पिछले एक दशक से चुनाव विशेषज्ञों की पहली पांत में बैठे Prashant Kishor का मानना है कि बीजेपी को कम से कम 303 सीटें मिलेंगी, यानी प्रधानमंत्री मोदी एक बार फिर चुनाव के इस दंगल में अपना लोहा मनवा पाने में कामयाब रहेंगे।
एक चीज तो क्लियर है कि बीजेपी के 370 नहीं आ रहे हैं, लेकिन बीजेपी 270 के नीचे भी नहीं जा रही है, ये भी मोर और लेस क्लियर है। मुझे ऐसा लगता है, मैं बार बार कह रहा हूं कि बीजेपी के नंबर मोर और लेस जो पिछले लोकसभा में, आउटगोइंग लोकसभा में 303 का था, वही नंबर या उससे कुछ बेहतर, उससे कुछ बेहतर होगा, उससे खराब नहीं होगा, ऐसा मुझे लगता है।
तो आपको लग रहा है कि 300 के पार आने वाली है सीटें?
वह 303 से 303 के इर्द गिर्द रहेगा, मोस्ट लाइकली उससे पॉजिटिव ही रहेगा, उससे बेहतर होगा, उससे खराब होने की संभावना बहुत कम है।
Prashant Kishor का मानना है कि जनता में सरकार के खिलाफ किसी तरह का कोई गुस्सा नहीं है। मोदी सरकार को लेकर न कहीं कोई असंतोष है, न जनता में किसी विकल्प की मांग ही उठ रही है। उधर Prashant Kishor से उलट चुनावी गणित के पुराने खिलाड़ी रहे Yogendra Yadav की अपनी राय है। यादव ने अपने 35 साल के तजुर्बे के आधार पर दावा किया है कि बीजेपी की सरकार जा रही है। पार्टी अपने दम पर दो सौ बहत्तर का जादुई आंकड़ा छू पाने में कामयाब नहीं हो पाएगी।
इस देश में मैं छह राज्यों में घूम के आया हूं, बाकी सब बातें बाद में। मोटी बात ये, बीजेपी को दो सौ बहत्तर सीट नहीं आ रही, बीजेपी को मेजॉरिटी अपनी नहीं आ रही, और हो सकता है एनडीए को भी, बीजेपी के सहयोगियों को मिला के भी मेजॉरिटी ना। ये मेरा आज का मूल्यांकन है।
Yogendra Yadav का मानना है कि बिहार में एनडीए सरकार कम से कम 15 सीटें हारने जा रही है। यूपी में बीएसपी का वोटर भी समाजवादी पार्टी के खाते में जाता दिख रहा है, जबकि पश्चिम बंगाल में बीजेपी और टीएमसी के बीच मैच ड्रॉ रह सकता है। यादव के मुताबिक इन सारे फैक्टर्स के कारण बीजेपी को चुनाव में कम से कम 50 लोकसभा सीटों का नुकसान होने जा रहा है। Chunav Aaj Tak.